Alright guys, so welcome to Wave Trading India. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रीमियम ग्रुप की आज की परफॉर्मेंस के बारे में। और आज मार्केट क्योंकि यहाँ पे ड्रॉप डाउन पूरा हो चुका है तो यहाँ से मार्केट आने वाले दिनों में कल एक्सपायरी है, किस तरह से मूव कर सकता है वो भी डिस्कस करेंगे। मैंने कल के सेशन में आपको Nifty की अपडेट दी थी कि Nifty का ये जो पीस है ये करेक्शन के लिए फॉर्म हो सकता है और यहाँ से इतना एंटिसिपेशन हमने कल के वीडियो में डिस्कस किया था। आज क्या हुआ है, पूरा का पूरा मार्केट गैप डाउन हुआ है और गैप डाउन के बाद ये सीधा ये वाला मोटिव भी आज पूरा का पूरा वायलेशन कर दिया और सेम Banknifty की यहाँ पर सिनारियोज हैं। अगर अपडेट की बात करें, अपडेट में मतलब कि आज के किन लेवल्स के साथ हम काम कर रहे थे। आज के जो लेवल्स हैं 525 तो मैंने आपको कल के सेशन में भी बताया था, 19,650 एक ये नंबर रेजिस्टेंस की तरह ट्रीट कर रहे थे, 19,600 ये एक नंबर सपोर्टिव इंट्राडे सपोर्ट, ये इंट्राडे सपोर्ट, ये इंट्राडे लेवल्स हैं और ये वन आवर का लेवल है। सो ये नंबर्स के साथ हम लोग इंट्राडे एंटिसिपेट कर रहे थे। आज यहाँ पे टाइमिंग आप देख सकते हो, स्ट्रक्चर देख सकते हो, ये जो सेल साइड है वो इस तरह से हमने एंटिसिपेट करा था Nifty में। ये छोटा सा एक सेल लिया था क्योंकि यहाँ पे इंट्राडे सपोर्ट इस पीस के कारण थोड़ा सा स्ट्रेंथ वाइज था, लेकिन जो Banknifty का सेल है वो बहुत अच्छा यहाँ पर एंटिसिपेट करा हमने। ये पूरा का पूरा जो 500 पॉइंट का आप रैली देख रहे हैं डाउन साइड के लिए, पूरी हमने एंटिसिपेट करी है Banknifty में। Star of the day actually Bank Nifty रहा है। 45,294 के ब्रेक के बाद एक्चुअली ये पूरा का पूरा सेल लगभग 45,000 तक का एंटिसिपेट करा है दस बजकर पाँच मिनट पर आज के प्रीमियम सेशन में। Now scenarios wise यहाँ से हम कल के लिए क्या सिनारियो एंटिसिपेट कर सकते हैं Nifty पे डिस्कस कर लेते हैं। देखो Nifty में जो की लेवल है वो है 19,525 का और अभी राइट now market वहीं पर खड़ा है। Now scenarios wise ये मार्केट स्ट्रेंथ वाइज या इस पीस को हम एज ए करेक्शन लेंगे अगर मार्केट की जो डेली की क्लोजिंग है वो 19,525 के ऊपर होती है। तो कोई भी ट्रेड सेटअप जब तक डेली पर हमें यहाँ पर लार्जर स्केल पर 525 के नीचे क्लोजिंग नहीं मिल रही है, थोड़ा सा बाउंस या फिर ये इस तरह का जो इंटरनल पीस है मोस्ट प्रॉब्ली अगर कल के दिन हम 525 को होल्ड करते हैं तो ये जो ट्रेंड लाइन आप देख रहे हो यूजुअली इस ट्रेंड लाइन को हम कल के सेशन में ब्रेक कर सकते हैं, ये हमारी एंटिसिपेशन रहने वाली। लेकिन ये प्लान और ये पॉसिबिलिटी सिर्फ तब तक वैलिड रहेगी जब तक हम 525 के ऊपर हैं। अगर हम 525 के ऊपर कल होवर करें या रेजिस्टेंस लिए या फिर इस नंबर के ऊपर जा नहीं पाए और जो डेली की क्लोजिंग है वो एक्चुअली मार्केट में 525 के नीचे आ जाती है, मतलब कल की एक्सपायरी की, तो फिर ऑफिशियली ये आपका टॉप बन जाएगा और फिर यहाँ पर करेक्शन की फर्दर एंटिसिपेशन हम कर सकते हैं वन आवर और डेली के हिसाब से। लेकिन अंटिल then जब तक हमें ये स्ट्रक्चर और कंफर्मेशन नहीं मिलती है और 525 के ऊपर हम ट्रेड कर रहे हैं, हम इसकी टेस्टिंग एक बार और एंटिसिपेट कर सकते हैं और उसी हिसाब से कल के सेशन में इंट्राडे लेवल्स या कल के स्ट्रक्चर हम शॉर्ट टर्म बेसिस पे एंटिसिपेट करेंगे। ये सारी अपडेट अगर आपको लाइव मार्केट में चाहिए, प्रीमियम ग्रुप में ये एक्चुअली जो मूव है ये एक्चुअली होने के पहले अगर आपको मिले और लेवल्स आपको उसी टाइम मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है। और ये अगर लेवल्स आपको होने से पहले लाइव मार्केट में चाहिए तो हमारा प्रीमियम ग्रुप आप ट्राई कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। I will see you next time, thank you so much, bye bye.